इंडिया में हम सारे तेहर बहुत ही धामदूम से बनाते हैं तो दीवाली जा चुकी है और क्रिस्मस आने वाली है तो चलिए क्रिस्मस के लिए कुछ स्पेशल बनाते हैं तो आज हम बनाएंगे ड्राइफुट चोकलेट तो ड्राइफुट चोकलेट बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए ड्राइफुट्स तो यह दिवाली के ड्राइफुट्स पड़े हुए हैं मेरे घर पे जो दिवाली में गिफ्ट में आये थे तो आज हम वह यूज़ करेंगे तो यहां पर मेरे पास है काजू, बदाम, पिस्ता, किश्मिस, अखरोड और क्रैनबेरिस तो हम यहां पर सारे ड्राइफुट्स का यूज़ करने वाले हैं, इन सब ड्राइफुट्स को हमें ड्राइफुट्स करना है, ड्राइफुट्स करने से यह अच्छे से क्रिस्पी हो जाते हैं, मतलब कि एकदम कड़क हो जाते हैं, जो थोड़े से सौगी हो या फिर थोड़े मुठी भर के बादाम लिया है यहां पर अपने टेस्ट के अकदीट के कौन्टिटिक हां तो आपको जो द्राइब ज्यादा पसंद है वो ज्यादा भी ले सकते हो और जो कम पसंद ही वह कंबी ले सकते हो यहां पर मैंने सब dry fruits का measurement सेम लिया है सब dry fruits मैंने मुठी भर के लिये है काजू, बदाम, अक्रोट और पिस्ता मैंने थोड़ा सा लिया था क्योंकि मेरे पास खतम हो गया था वारना मुझे पिस्ता तो बहुत ही पसंद है लेकिन थोड़ा सा ही था तो मैंने उसको थोड़ा सा ही लिया है बाकि dry fruits मैंने मुठी बर के लिये है और अब इन सब को हम dry roast कर देंगे dry fruits को हम जबी भी roast करें हमें उसको एकदम medium to low flame पे roast करना चाहिए अगर हम high flame पे roast करेंगे तो हमारे ये dry fruits जो है वो जल सकते हैं और उसका टेस्ट भी खराब हो सकता है तो इसका ध्यान रखें कि आप उसको medium to low flame पे ही roast करें थोड़ी सी देर लगेगी लेकिन अच्छे से roast हो जाएंगे और जलेंगे नहीं अगर आपको गी का टेस्ट पसंद है तो यहाँ पे आप गी भी add कर सकते हो और गी में भी उसको roast कर सकते हो एक दो चमच गी में अच्छे से roast हो जाएंगे तो यह देखिए यहाँ पे हमारे dry fruits जो हैं वो अच्छे से roast हो चुके हैं तो अब उसको मैं एक chopping board पे निकाल लोंगी chopping board पे निकाल के उसको ठंडा होने देंगे क्योंकि वो ठंडे होंगे तब ही अच्छे से chop होंगे तो यह देखिए मैंने उसको chopping board पे निकाल लिया है और उसको रख दिया है side में तो अब आगी की process करते हैं तो अब चोकलेट बनाने के लिए हमें चाहिए चोकलेट तो यहाँ पे मैंने ले लिए है dark chocolate compound अगर आपको dark chocolate नहीं पसंदे तो आप milk chocolate या फिर white chocolate कोई सी भी chocolate आप ले सकते हो अगर आपके पास इस तरह का compound अवेलेबल नहीं है तो आप market में मिलने वाली कोई भी chocolate ला सकते हैं जैसे dairy milk 5 star कोई भी chocolate यहाँ पे चलेगी तो यहाँ पे मैंने compound ले लिया है dark compound और यहाँ पे मैंने उसका measurement रखा है 1 and half half से भी कम है एक compound पूरा लिया है और थोड़ा सा एक छोटा सा टुकड़ा लिया है तो अब इस chocolate को हम छोटे-छोटे pieces में cut कर लेंगे ताकि जब उसे melt करें तो melt होने में आसानी रहे वो जल्दी से melt हो जाए तो यहाँ पे इस तरह छोटे-छोटे pieces में उसे cut कर लेना है यहाँ पे measurement की बात करें तो dry fruits और chocolate दोनों का measurement लगपक सेम रहेगा यहाँ पे आप देख सकते हो कि तकरीबन एक कप जितने मैंने dry fruits ले है और एक कप जितनी chocolate होगी तो दोनों का measurement सेम रहेगा तो अगर आपके घर पे कोई भी बरतन, कटोरी या फिर कोच भी हो तो उस तरह आप उसको measure करके ले सकते हो और अब मैंने ले लिया है सेम पैन जिसके अंदर मैंने dry fruits रोस किये थे और उसको मैंने साफ कर लिया है क्योंकि dry fruits की थोड़े से उस छिल्की उसके अंदर रहे गए थे तो वो मैंने साफ कर लिया है और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है condensed milk तो condensed milk का एक टीन लिया है मैंने जो 380 ग्राम का है लेकिन यह पूरा मैं यूज़ नहीं कर रहे हूँ इसके अंदर मैंने थोड़ा सा बचा लिया था तो तकरीबन एक कप जीतना एक से डेड़ कप जीतना यहाँ पे condensed milk मैंने लिया है और अगर ग्राम में मेजर करें तो यहां पे अमने condensed milk और चॉकलेट दोनों का यूज़ किया है तो अगर आपको डाक चॉकलेट पसंद नहीं है खाने में थोड़ी सी कड़वी लगती है फिर भी आप अगर इस तरह उसको यूज़ करोगे तो खाने में टेस्टी लगईगी क्योंकि condensed milk की वज़े से उसका जो के परोसेश स्टाट करते हैं तो यहां पे मैंने फ्लेम को एकडम low to medium रखाये लो से थोड़ा साई जाधा रखना जाधा बहुत ही एकडम low भी नहीं रखना और एकडम high भी नहीं रखना है और उसको मैंने मिक्स कर लिया है तो चोकलेट है जो मैल्ड होने लगेगी तो ज में जो मिक्स्चर हम ने बनाया है कंडेंज मिल्क और चॉकलेट का उसको भी चलाते रहेंगे उसको छोड़के भूलने ही जाना है वरना नीचे से जलने लगेगा और यहां पे आप नॉन स्टिक पैन का यूज़ करिएगा बहुत ही बेटर रहेगा स्टील का या फिर अलुम ट्रैफूर्ट्स के साथ मिला लिया है तो तकरीबन एक कप चीटना फॉर्ट्स बनके रेडी हो गया है तो यह देखें यहाँ पर हमारी सारी चॉकलेट मेल्ट हो चुकी है फिर भी इसको अभी चलाना है यह थोड़ा सा गाड़ा हो जाएगा तब तक उसको हम चलाते रहेंगे तो इसको चलाते हुए मुझे 10-12 मिंट हो चुके हैं और 10-12 मिंट में अच्छे से मेल्ट भी हो जाएगा और थोड़ा सा गाड़ा भी हो जाएगा तो अब इसके अंदर एड़ कर देंगे सारे ड्रैफूट्स यहाँ पर हम गैस की फ्लेम बनने ही करेंगे उसको चालो ही रखना है और ड्रैफूट्स एड़ करने के बाद उसको मिक्स करना है और फ्लेम हम जितनी रखी थी मिडियम टुलो उतनी ही रखेंगे और उसको चल के अंदर मैं उसे डाल दूंगी बटर एड करने से चोकलेट के रिच देस बढ़ जाती है और एकदम सिल्की और स्मूध बनती है तो यह देखे थोड़ा सा बैटर गाड़ा भी हो गया है और इसके अंदर बटर डाल गे इसको मैंने अच्छे से मैल्ड कर लिया है बटर को औ इतना ही पकाएंगे यह प्रोसेस करने में मुझे तकरीबन 15-20 मिट लगे तो 15-20 मिट में यह जो हमारा मिक्शर है एकदम रेडी हो जाएगा और अब हमें ले लेना है एक बटर पेपर तो पहले मैंने थोड़ा सा चोटा सा बटर पेपर लिया था लेकिन हमें यहां पर च उसको ग्रीज करके भी यूज सकते हु तो यहां परिख सकते हो कि प्रमोर चॉबले जूबठे का वह पहले से बहात ही गाड़ा है तो यहां पर मैंने चॉबले का सारा मिक्शर निकाल लिया है बटर पेपर के उपर और सपैचब्से इस तरह से मैं उसे शेप दे दूगी तो ये जखे काच चाहरे हों असी चाहिए जो एक और परेवर होसे दे सकते ह्ये हैं तो यह देखिए इस तरह मैंने उसको रोल कर लिया है हलके आतों से और एक अच्छा सा सिलिंडर शेप भी दे दिया है तो अब इसको हम रख देंगे फ्रीज में थोड़ी देर सेट होने के लिए तो 10-15 मिंट में अच्छे से सेट हो जाएगा तो यह देखिए अच्छे से सेट हो चुका है और इसको हम निकाल लेंगे तो यह देखिए बटर पेपर की वज़े से बिलकुल भी चिपका नहीं है और इसली यह हमारा जो मिक्शर है वो निकल गया है और यह हमारी चॉकलेट अल्मोंस ट्रेडी है तो अब इसको पीसिस में cut कर लेंगे तो ये देखे, easily cut भी हो रहा है और हमारी चॉकलेट बहुत ही बढ़िया बनी है बहुत soft भी नहीं है और बहुत hard भी नहीं है और बिल्कुल भी sticky नहीं है तो एकदम मस्त चॉकलेट बनकी ready हो चुकी है तो ये देखे, आपको मैं दिखाती हूँ बीच में से cut करके तो ये देखे, देखने में कितनी बढ़िया लग रही है सारे dry foods इसमें दिख रहे हैं और खाने में भी बहुत ही tasty लगती है तो इस बार Christmas में ये वाली चॉकलेट ज़रू ट्राय करना आपको इसे में बीच में से cut करके दिखाती हूँ कितनी soft है ये तो ये देखे, easily cut हो रही है और बहुती soft बनी है और खाने में भी बहुती tasty है घर में बच्चों और बड़ों सबको ये चॉकलेट बहुती पसंद आईगी तो चलिए बाकी की पीसिस भी cut कर लेते हैं इसे मैंने एकदम पटली पटली slice में cut किया है आपको जैसा चाहिए वैसा आप उसे cut कर सकते हो तो इस तरह मैंने सारे चॉकलेट की पीसिस cut कर लिए है और अब इसे क्लेट में निकाल लेंगे आप इसे कोई air tight container में भरके रख सकते हो आप freeze में ने रखोगे तो भी चलेगा आप बार भी रख सकते हो या फिर freeze में भी रख सकते हो freeze में रखोगे तो थोड़ी सी hard हो जाएगी बार रखोगे तो इतनी soft रहेगी तो यह देखे हमारी जो homemade chocolate है वो ready है और देखने में बहुत ही बड़े लग रहे है और खाने में बहुत ही tasty है तो चलिए अब इसे ले जाते हैं क्रिशा के पास उसको taste करवाते हैं कि उसको कैसी लगती है उसको तो बहुत पसंद आएगी क्योंकि उसको dry fruits और chocolates और मीठा बहुत पसंद है मेरी तरह उसे मीठा बहुत पसंद है तो उसको definitely पसंद आने वाली है और अगर आपको भी ये recipe पसंद आये तो please like किजिए और चैनल पे नए तो subscribe मिलते हैं जल्दी ही next वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई जैशी करशना